हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Hindi News World में। तो दोस्तों, ये खबर PLA से जुड़ी हुई है, जो कि चीन की Army है। तो दोस्तों, मैं कहूँ कि चीन की Army चोर है तो आप मानेंगे नहीं, पर ये एकदम सच है कि चीन की Army PLA चोर है और मैं इसको सबूत भी आपको बताऊंगा। तो ये तो सबको पता है कि चीन साइबर चोरी करवाता है तथा दूसरे देशों की युद्ध तकनीकों को चुराने के लिए अपने नागरिकों का भी इस्तेमाल करता है। दुनिया भर की रक्षा तकनीकें चुराने में किसी भी हद तक जा सकता है। पॉलिसी रिसर्च ग्रुप ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया है कि चीन ने केवल america और यूरोप की ही नहीं बल्कि rus की भी रक्षा तकनीक चुराई है। वह हर देश की defence टेक्नोलॉजी चुराने में लगा है। The policy research group ने पेंटागन की रिपोर्ट में हवाला देते हुए कहा है कि america से इम्पोर्टेंट सैन्य रहस्यों को इकट्ठा करने के लिए dynamic random access memory, anti submarine और एविएशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है। अगर पिछले छः सालों में विदेश में गिरफ्तार चीनी नागरिकों का पैटर्न को ही देखा जाए तो पता चलता है कि ज़्यादातर जानकारियाँ सेना से जुड़ी हुई जानकारियों को चीन भेजते थे। रिपोर्ट के अनुसार इसी साल 24 अक्टूबर को चार चीनी नागरिकों को अमेरिकी सैन्य जानकारी को साझा करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। इनमें से तीन चीनी नागरिक राज्य सुरक्षा मंत्रालय के अधिकारी पाए गए थे। 2021 में भी छह शिक्षाविदों को तब गिरफ्तार किया गया जब वो अपने शोध संस्थान के बारे में बताने में विफल रहे थे। इनमें से मैसाचुसेट इंस्टीट्यूट टेक्नोलॉजी का गैन चैन था। ऐसे ही 2020 में PLA का एक अधिकारी को एफबीआई द्वारा गिरफ्तार किया गया था, जिससे पूछताछ के दौरान PLA का अधिकारी होना कबूल किया था, जो कि PLA में मेजर की रैंक के रूप में तैनात था। दोस्तों, कितनी ही ऐसी घटनाएं हैं जिनमें PLA के उच्च रैंक के अधिकारी भी शामिल थे। तो दोस्तों, कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि भविष्य में भी ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए ला सकूं। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।